पार एक टीचर क्लास में पढ़ा रहे थे, बच्चों को कुछ नया सिखाने के लिए टीचर ने जेब से 100 रुपिय का एक नोट निकाला, अब बच्चों की तरफ वो नोट दिखा कर कहा, क्या आप लोग बता सकते हैं कि यह कितने रुपिय का नोट है, सभी बच्चों ने कह 100 रुपिय का टीचर इस नोट को कौन कौन लेना चाहेगा, सभी बच्चों ने हाथ खड़ा कर दिया, अब उस टीचर ने उस नोट को मुठी में बंद करके बुरी तरह मसला जिससे वो नोट बुरी तरह कुछल सा, अब टीचर ने फिर से बच्चों को नोट दिखा कर कहा कि अब यह नोट कुछल सा गया है, अब इसे कौन लेना चाहेगा, सभी बच्चों ने फिर हाथ उठा दिया, अब उस टीचर ने उस नोट को जमीन पर फेका और अपने जूते से बुरी तरह, फिर टीचर ने नोट उठा कर फिर से बच्चों को दिखाया और पूछा कि अ अब इसे कौन लेना चाहेगा, सभी बच्चों ने फिर से हाथ उठा दिया, अब टीचर ने कहा कि बच्चों आज मैंने तुमको एक बहुत बड़ा पड़ाया है, ये 100 रुपिय का नोट था, जब मैंने इसे हाथ से कुछला तो ये नोट कुछल गया, लेकिन इसकी कीमत 100 रुपिय ही रही, इसके बाद जब मैंने इसे जूते से मसला तो ये नोट गंदा हो गया, लेकिन फिर भी इसकी कीमत 100 रुपिय ही रही, ठीक वैसे ही इनसान की जो कीमत है और इनसान की जो काबिलियत है वो हमेशा वही रहती है, आपके उपर चाहें, कितनी भी मुश्किल है